Hello friends, welcome back to our channel study PYQ and this is Satyam Parmar. जो ये सीरीज चल रही थी हमारी GEOGRAPHY से संबंधित PYQs की, उसको एक कदम आगे और बढ़ाएंगे। आज के सेशन में हम देखेंगे टॉप 50 क्वेश्चन जो कि GEOGRAPHY के PYQs हैं। हमने क्वेश्चन इकट्ठे किए हैं PYQs से, जो कि आपके NET, SET या फिर TGT, PGT अन्य सभी एग्जाम्स में पूछे गए हैं, वहाँ से क्वेश्चन लिए गए हैं। PYQs हैं सभी। इसके बाद में PYQs के बाद हम आपको MCQs भी कराएंगे। टोटल आपको 10,000 प्लस क्वेश्चन कवर कराएंगे, ठीक है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि पर डे आपको यहाँ पर 1 से 2 लेक्चर मिलते हैं। और अगर आपको ऐप डाउनलोड करना है तो ऐप डाउनलोड करने के लिए आप GS by Diwakar sir नाम से सर्च कर सकते हैं प्ले स्टोर पर जाकर, वहाँ से आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद में आपको वहाँ से कोर्स एंड बैचेस मिल जाएंगे देखने के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन बिना देरी किए हुए। अगर सेशन अच्छा लगे तो आप लाइक भी करना, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें भारत की जनजातियाँ दी गई हैं तथा उनके राज्य दिए गए हैं। इसमें सुमेलित करना है कौन सी जो जनजाति है कौन सी किस राज्य में पाई जाती है, ठीक है, ये देखना है इसमें। चलिए देखते हैं। तो आपकी बैगा जनजाति या फिर बैगा या फिर इसको बोलते हैं बैगा, ये मिलती है आपकी मध्य प्रदेश में। भूटिया जनजाति मिलती है आपकी उत्तराखंड में। करबी जो जनजाति है ये मिलती है आपकी असम में। और रांगपा जनजाति मिलती है आपकी सिक्किम में। ए का हो जाएगा फोर्थ, बी का हो जाएगा, बी का हो जाएगा आपका सी, यानी कि थर्ड हो जाएगा। देख लेते हैं एक मिनट, ओहो सब रफ हो गया। बैगा आपको मिलती है मध्य प्रदेश में, भूटिया मिलती है आपको उत्तराखंड में। ए का हो जाएगा फोर्थ, डी हो जाएगा, बी का हो जाएगा सी, बी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। और कर भी मिल जाएगी आपको असम में और रंगपा मिल जाएगी सिक्किम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परमाणु जो शक्ति संयंत्र है उस स्थित नहीं है, कौन सा स्थित नहीं है, मतलब परमाणु शक्ति संयंत्र इसमें से एक नहीं है, बाकी के सभी परमाणु शक्ति संयंत्र हैं। तो ये हो जाएगा आपका ओबारा में। ओबारा में कोई भी परमाणु शक्ति संयंत्र नहीं है, बाकी के कलपक्कम में भी है, काकरापारा में भी है, रावत भाटा में भी है, ये सभी आपके हैं। तमिलनाडु जो कलपक्कम है, काकरापारा गुजरात में है, और जो रावत भाटा ये आपका कहाँ पे है, राजस्थान में है। इन सभी में क्या है, परमाणु शक्ति केंद्र स्थापित है, बजाय किसके, ओबारा में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अल्फा अल्फा क्या है? अल्फा अल्फा एक प्रकार की ये घास है। क्या बोली जाती है, घास है एक प्रकार की, जो कि काफ़ी सॉफ्ट होती है, पाई जाती है आपके उष्णकटिबंधीय जो घास के मैदान होते हैं वहाँ पे पाई जाती है। ज़्यादातर आपको देखने को मिल जाएगी इस प्रकार की घास अगर आप जाओगे उष्णकटिबंधीय मैदान में, जैसे आपका अर्जेंटीना हो गया, उरुग्वे हो गया, दक्षिण ब्राज़ील हो गया, वहाँ पे आपकी अल्फा अल्फा घास की मतलब काफ़ी प्रजातियाँ मिलती हैं, अच्छी तरह से घास मिलती है वहाँ पे। और यहाँ पे ये मुलायम घास होती है तो पशुओं के लिए काफ़ी उपयुक्त घास भी ये मानी जाती है। तो अल्फ़ा अल्फ़ा क्या है? घास है एक प्रकार की जो कि उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों में यह पाई जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सघन चंड का वन कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है आपका उड़ीसा में सघन चंड का वन स्थित है। ये सघन चंडका के नाम से आपका एक रिजर्व भी है जिसको बोलते हैं चंडका एलिफेंटा रिवर्स, एलिफेंटा रिजर्व बोलते हैं, जो कि पाया जाता है आपका उड़ीसा में ही। और उड़ीसा में अगर एक और देखा जाए तो सिमलीपाल भी है और नंदनकानन नेशनल पार्क भी है। ये कब सभी कहाँ पे आपके उड़ीसा में है। ठीक है, नाथुला दर्रा अवस्थित है। नाथुला कहाँ पे ये आपका? ये स्थित है आपका सिक्किम में। ए ऑप्शन इस, इसका सही हो जाएगा। सिक्किम में आपका नाथुला दर्रा स्थित है, जो कि बंद पड़ा हुआ था। कब से? उन्नीस सौ बासठ से बंद पड़ा हुआ था। इसको पुनः खोला गया भारत चीन मार्ग के लिए 2006 में इसको फिर से खोला गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्न में से कौन सा जो पर्वत है, दो पर्वत लगभग समानांतर श्रेणियों में है। समानांतर श्रेणी में अगर है पर्वत आपके, वो हो जाएंगे आपके विंध्याचल एवं सतपुड़ा जो पर्वत है समानांतर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है? ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम अगर आपको पता हो तो ये होता है आपका चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से होता है। ये कहाँ पे है? तिब्बत में है। ये कहाँ पे है? तिब्बत में है। तिब्बत में निकल कर कैलाश श्रेणी में आती है। ये कैलाश श्रेणी में कहाँ से फिर उस उधर से आकर ये ग्रेटर हिमालय में आती है। ग्रेटर हिमालय में ये पूरब की ओर में प्रवाहित होती है। कहाँ पे चलती है ये? पूरब की ओर में ये प्रवाहित होती है। और इसको जो जब ये ब्रह्म उसमें जाती है, सांगपो नाम से बोला जाता है इसको। तिब्बत में किस नाम से बोलते हैं इसको? सांगपो नाम से बोलते हैं। जब ये तिब्बत से निकलती है तो उसमें असम में जाती है। असम में इसमें कई सारी नदियाँ मिलती हैं, जैसे कि सुबनसिरी हो जाएगी, मानस हो जाएगी, कामेंग है, पगदलिया है, अमू है, धारला है। ये सब कैसी हैं? ब्रह्मपुत्र में मिलने वाली नदियाँ हैं। इनकी ये सहायक नदियाँ हो जाती हैं। ठीक है, यहाँ पे इसका ऑप्शन सही हो जाएगा ए ऑप्शन सेवेंथ का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जो भारत में स्थित है हिमालय की सबसे ऊंची चोटी बोलता तो वो आपकी कौन सी थी? माउंट एवरेस्ट होती। लेकिन ये भारत में स्थित पूछ रहा है, जो कि भारत में है, तो वो हो जाएगी आपकी कंचनजंगा। ये सबसे ऊंची चोटी है भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है ये। ठीक है, इसकी हाइट कितनी है? हाइट है इसकी आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर। ये इसकी हाइट है जो कि भारत में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पृथ्वी ग्रह की संरचना में मेंटल के नीचे कोर मुख्य रूप से किससे निर्मित है? तो जो कोर बना हुआ है आपका मेंटल के नीचे स्थित है, सबसे गहरा पार्ट है ये पृथ्वी का, तो ये स्थित है आपका लोहा से। अगर देखा जाए तो इसमें लोहा दिया है, लेकिन वो निकल एवं फेरस दोनों है, निफे से बना हुआ है। मुख्य रूप से इसमें क्या लोहा निर्मित होता है, काफी सारा लोहा होता है। आंतरिक परत है ये पृथ्वी की, कैसी है? अंदरूनी परत इसको बोलते हैं, ऐसे आपने देखा हो इस तरह से है। तो ये यहाँ पे आपका कोर क्षेत्र है, ये कोर एरिया हो जाएगा जो कि बना हुआ है लोहा से। और इसमें एक और मिला होता है निकिल। क्या मिला होता है इसमें? निकिल व फेरस, इसीलिए इसको नाम दिया गया है निफे। इसकी जो गहराई होती है वो मिलती है आपके 2900 किलोमीटर से 6371 किलोमीटर की गहराई तक ये पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट लग रहा हो तो आप डाउट को क्लियर कर सकते हैं कमेंट करके, आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, विश्व में जो विश्व राजनीतिक भौगोलिक सीमाओं का भूकंपीय गतिविधि के आधार पर कितने फ्लिंग इंगडल में क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो इसको विभाजित किया गया है आपके सात सौ चौवन में। कितने में? सात सौ चौवन विभाजित किया गया क्षेत्रों में। बी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य छत्तीसगढ़ के साथ में सीमा साझा नहीं करता है? तो वो है आपका राज्य बिहार, जो कि छत्तीसगढ़ से सीमा साझा नहीं करता है। कौन कौन से राज्य हैं जो छत्तीसगढ़ से सीमा साझा करते हैं? तो वो हो जाएंगे आपके उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ये सीमा साझा करता है, मध्य प्रदेश करता है, महाराष्ट्र भी करता है, आंध्र प्रदेश भी करता है, उड़ीसा, झारखंड, तेलंगाना, ये सभी राज्य हैं जो कि छत्तीसगढ़ से सीमा साझा करते हैं, छोड़ के किसको? बिहार को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बकिंघम नहर का मुख्य कार्य क्या है? तो बकिंघम नहर का मुख्य कार्य है आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, नौकागमन नहर है ये, नौकागमन के लिए ही बनाई गई थी। दक्षिण भारत की ये काफ़ी प्रसिद्ध नहर है जो कि नौकागमन के लिए है। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे बड़ा अगर लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र है तो वो है आपका सुपीरियर झील। डी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे सबसे ज़्यादा लौह अयस्क उत्पादन होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, क्योंकि अगर आपको पता हो तो जो उत्तरी अमेरिका है या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका है, वो उसमें क्या है, खनिज एवं शक्ति जो संसाधन है उसमें काफ़ी धनी है, काफ़ी इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसमें जो अगर पूरे विश्व का देखा जाए तो एक तिहाई खनिज संयुक्त राज्य अमेरिका से ही खनिज प्राप्त होता है।
इसी में जो सुपीरियर झील है, सुपीरियर झील में भी जो मेसाबी रेंज हो गई, मर्मिलियन हो गया, सियोना हो गया, गोजबिक हो गया, ये सभी इसमें प्रसिद्ध हैं लोहा अयस्क के उत्पादन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं डेट्रॉइट के लिए किसके लिए प्रसिद्ध है आपका डेट्रॉइट? ये प्रसिद्ध है आपका ए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, स्वचालित वाहन के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है डेट्रॉइट। ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है यूएसए में। यूएसए में भी अगर ये पूछा जाए तो ये स्थित है आपका इरी झील है। कौन सी झील है ये? इरी, इरी झील के तट पर ये स्थित है। और ये इसमें एक और शहर बसा हुआ है इरी झील के किनारे, और भी शहर बसे हुए हैं, वो हो जाएंगे आपके, जैसे इरी झील के पास में एक तो हो गया डेट्रॉइट, दूसरा हो जाएगा क्वींसलैंड, टोलेडो, बफेलो, ये सभी किसके किनारे बसे हुए शहर हैं? डेट्रॉइट के साथ इरी झील के किनारे बसे हुए शहर हैं, ठीक है। यूएसए में अगर पिट्सबर्ग पूछा जाए तो वो लोह इस्पात के लिए प्रमुख है। यूएसए में कौन सा है? लोह इस्पात के लिए पिट्सबर्ग प्रसिद्ध है और जिसकी जो विश्व की इस्पात राजधानी भी इसको कहा जाता है। किसको बोला जाता है? विश्व की इस्पात राजधानी वो बोला जाता है आपके पिट्सबर्ग को, जो कि स्थित है यूएसए में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक खनन नगर का उदाहरण नहीं है? तो कौन सा उदाहरण नहीं पूछा गया है, बाकी के तीन इसमें उदाहरण है खनन नगर के, जहाँ पे खनन होता है, छोड़ के एक के, तो वो हो जाएगा आपका तेहरान। डी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे खनन नहीं होता है, तो ये खनन नगर का उदाहरण नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, संसाधन विकास के नियंत्रण अथवा निर्देशन को क्या कहा जाता है? अगर संसाधन विकास का निर्देशन हो रहा है, नियंत्रण हो रहा है, तो उसको बोला जाता है संसाधन का प्रबंधन। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर नियंत्रण और निर्देशन देखा जा रहा है, तो इसको बोला जाता है एक तरह का मैनेजमेंट या फिर इसको प्रबंधन बोला जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ये आपकी सूची एक सूची दो दी गई है, संसाधन के प्रकार दिए गए हैं, उनके उदाहरण दिए गए हैं। अगर देखा जाए तो नवीकरणीय या फिर नव्यकरणीय संसाधन में आपके आ जाएंगे मिट्टी, अनवीकरणीय संसाधन में आपका आ जाएगा थोरियम, और पुनर्चक्रीय में पुनर्चक्र किसका होता है आपको ध्यान होगा डेविस का जल चक्र है, ये पुनर्चक्रीय हो जाएगा। और एकल हो जाएगा आपका क्रायोलाइट। तो ए का हो जाएगा सेकंड, बी का हो जाएगा फोर्थ, ए का सेकंड हो जाएगा, बी का फोर्थ हो जाएगा, सी का हो जाएगा फर्स्ट, डी का हो जाएगा थर्ड। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, ए सही से सुमेलित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इंग्लैंड में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया था? अगर इंग्लैंड में पूछा जाए तो सबसे पहली बार औद्योगिक क्रांति का प्रयोग किया था, वो किया था आपके अर्नाल्ड टायनबी ने, जो कि किया था 1844 में। इनकी एक बुक भी थी जिसमें इन्होंने इसका शब्द का औद्योगिक क्रांति का प्रयोग किया था, वो थी इनकी lectures the industrial revolution in England, इनकी बुक थी जिसमें इन्होंने औद्योगिक क्रांति का प्रयोग किया था। दोबारा से बुक का नाम बोल रही हूँ, लिख लीजिएगा, lectures the industrial revolution in England, ठीक है। कब था? 1844 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
व्यावसायिक श्रमिक किस कॉलर के रंग से पहचाने जाते हैं? जो व्यावसायिक श्रमिक होते हैं उनके कॉलर का कलर क्या होता है? तो उनकी कॉलर का कलर होता है, व्यावसायिक पहचाने जाते हैं आपके सफ़ेद कॉलर के नाम से, इनको व्यवसायिक व्यावसायिक होते हैं। और अगर कर्मचारी बोला जाए, व्यवसाय के कर्मचारी, तो वो स्वर्ण कॉलर के नाम से पहचाने जाते हैं। उनकी कॉलर कैसी होती है? स्वर्ण होती है, मतलब वो ऐसे कपड़े नहीं पहनते, सिर्फ उनका नाम दिया गया है ये, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर में। निम्नलिखित में से कौन सी जायद की फसल है या फिर जो जायद में उगाई जाती हैं वो क्या उगाई जाती हैं? तो इसमें आती हैं आपकी सब्जियां, जो कि उगाई जाती हैं मार्च से अप्रैल के बीच में बोई जाती हैं। इसमें अन्य फसल जैसे आ जाती हैं सब्जियों में, खीरा हो गया, ककड़ी हो गई, तरबूज हो गए, खरबूज हो गए, ये सभी किसमें आती हैं? जायद की फसल में सम्मिलित की जाती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। शिक्षण कार्य है, शिक्षण का जो व्यवसाय है वो कौन सी क्रिया में आता है? प्राथमिक क्रिया में आता है या फिर तृतीयक में आता है या फिर चतुर्थक में आता है या फिर द्वितीयक में आता है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन, जो प्राथमिक क्रियाएं होती हैं वो तृतीयक क्रियाओं में आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर इसको बोला जाए तो इसको तृतीयक जो क्षेत्र होता है इसको सेवा क्षेत्र भी बोला जाता है, सेवा श्रेणी भी बोला जाता है, ठीक है। इसमें और भी आते हैं, कौन कौन से हैं वो हो जाएंगे आपके यातायात हो जाएगा, व्यापार संचार, स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रशासनिक सेवा, ये सभी किसका है? तृतीयक व्यवसाय का उदाहरण है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर में। भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी पाई जाती है क्योंकि भारत में गरीबी जो ग्रामीण क्षेत्र है भारत के, वहाँ पर गरीबी क्यों पाई जा रही है, इसका कारण पूछा गया है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या है, जो ग्रामीण बेरोजगारी है, गांव में बेरोजगारी होती है, वह रोजगार कैसा है, अनियत है, कोई निश्चित रोजगार नहीं है, आज काम मिल गया कल नहीं मिल रहा है, या आज सुबह के लिए खाना है शाम के लिए नहीं है। कारण क्या है यही कि इसका काम की कोई नियमितता नहीं है, अनियमितता है, इसलिए उनमें गरीबी पाई जाती है। जनसंख्या भी देखा जाए तो काफ़ी अधिक है, प्रच्छन्न बेरोजगारी भी वहाँ पे देखने को मिलती है, तो इसीलिए ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी पाई जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सा नगर जापान का पिट्सबर्ग कहलाता है? जापान का पिट्सबर्ग कहा जाता है आपका योवाटा को। बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, जापान का पिट्सबर्ग बोला जाता है योवाटा को, ठीक है। इसको पूरब का मैनचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है, जो ओसाका है ना, इसको जाना जाता है पूरब का मैनचेस्टर, और जापान का पिट्सबर्ग बोला जाता है योवाटा को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लदांग चलवासी कृषि से संबंधित है, लदांग किस में बोला जाता है? तो लदांग बोला जाता है आपका मलेशिया में। और भी कृषि स्थानांतरशील कृषि के उदाहरण नाम देख लेते हैं। अगर मैक्सिको में देखा जाए तो मिल्पा बोलते हैं, ब्राज़ील में रोका बोलते हैं, और और भी आपकी श्रीलंका है, श्रीलंका में चेन्ना बोलते हैं, इंडोनेशिया में होमा या फिर लदांग बोलते हैं। ये सभी आपकी कैसी हैं, स्थानांतरशील कृषि हैं, जिनका के नाम परिवर्तन जगह जगह पर होते हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। आर्थिक भूगोल की उपयुक्त परिभाषा में क्या समाहित है? जो आर्थिक भूगोल की परिभाषा है उसमें समाहित है आपका विभिन्न प्रकार की अर्थव्यवस्थाएं। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आर्थिक भूगोल की परिभाषा में क्या मिलता है आपको? विभिन्न प्रकार की अर्थ अर्थव्यवस्थाएं देखने को मिलती हैं, उनकी परिभाषाएं देखने को मिलती हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, पच्चीस का सी हो जाएगा। ठीक है, रुडोल्फ बेटगेंस थे, उन्होंने आर्थिक भूगोल की परिभाषा दी थी। उन्होंने कई सारी परिभाषाएं दी थी जिनमें से कुछ महत्वपूर्ण भी थी, जैसे कि आर्थिक भूगोल विभिन्न प्रदेशों में पृथ्वी की संसाधनता तथा मनुष्य के आर्थिक कार्यों की अन्योन्य क्रिया का अध्ययन एवं विशिष्टताओं का सार्थक परिमाण है। ये ये किसने कहा था? रुडोल्फ वेटगेंस ने। लिख लेते हैं यहाँ पे नाम, रुडोल्फ बेटगेन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आपको डिटेल सेशन भी कराया जाएगा। ये अभी सिर्फ आपके PYQ चल रहे हैं जिसमें कि आपके क्वेश्चन आंसर सीरीज चल रही है, तो इसमें आपको क्वेश्चन आंसर ही कराएंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, क्योंकि इतनी भी डिटेल कराते हैं जितनी आपके काम की तो ये ज़्यादा आती नहीं है, क्योंकि डिटेल आपको इससे भी अंदर की ज़्यादा चाहिए, पूरी डिटेल चाहिए, तभी आप क्वेश्चन सॉल्व हो पाते हैं। तो उसके लिए भी आपका सेशन लिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी प्रदेश की कृषि क्षमता जो दक्षता मापन के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? अगर कृषि दक्षता मापनी है तो उसके लिए प्रयोग किया जाएगा फसलों की उपज का, कितनी फसल वहाँ पे उपज हो रही है, इसी से कृषि दक्षता मापी जाती है। तो ए ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। जेरूसल जेरूसलम शहर है, उसका विकास हुआ था, किसके रूप में इसका विकास हुआ था? तो जेरूसलम अगर आपने थोड़ा सा पढ़ा हो तो ये इसका टीन ओ टाइप का मैप बना था। इसका जो शहर का विकास हुआ था वो सांस्कृतिक रूप से हुआ था, यानी सांस्कृतिक शहर के लिए इसका विकास हुआ था। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। ठीक है, पेरिस किस नदी के किनारे अवस्थित है? पेरिस नदी के किनारे अवस्थित है आपका सीन नदी के किनारे पेरिस अवस्थित है। बाकी के और भी देख लेते हैं कौन कौन से किस नदी के किनारे अवस्थित नगर या फिर शहर है। तो स्वान नदी अगर आपको पता हो तो उसके किनारे अवस्थित शहर पर्थ हो जाएगा। नील के किनारे आसमान हो जाएगा। टेम्स के किनारे लंदन हो जाएगा। सीन के किनारे पेरिस हो जाएगा। मोस्कावा है उसके किनारे, मोस्कावा नदी के किनारे मास्को हो जाएगा। पोटोमैक के नदी के किनारे वाशिंगटन हो जाएगा। रावी नदी के किनारे लाहौर स्थित है और यमुना के किनारे दिल्ली स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस झील के चारों ओर बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा? इसमें बोला गया है जो तालाब है या फिर नदी है, झील है, इसके चारों ओर गांव बसा हुआ है, यानी कि प्रतिरूप बने हुए बसा हुआ है इसके प्रकार में। तो ये बसाव किस प्रकार का हो जाएगा? तो ये टाइप हो जाएगा आपका निहार का या फिर नेबुला टाइप का प्रकार हो जाएगा, प्रतिरूप बन जाएगा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
सबसे पहले कौन सी प्रजाति उत्पन्न हुई थी? सबसे पहले जो प्रजाति उत्पन्न हुई थी वो थी आपके निग्रिटो प्रजाति थी। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, जो सबसे पहले ये उत्पन्न हुई थी। इसको बताया था किसने? ग्रिफिथ टेलर ने कपाल सूचकांक दिया था, जो कि बालों की बनावट को इन्होंने आधार बनाया था। सात श्रेणियों इन्होंने विभक्त की थी। जैसे पहले में इन्होंने रखा था निग्रेटो, निग्रो, ऑस्ट्रेलाइड, भूमध्य सागरीय, नॉर्डिक, अल्पाइन, मंगोलाइड। और जो विश्व की सबसे प्राचीन उन्होंने बताई थी वो निग्रेटो प्रजाति थी, यानी कि डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीपी ब्लेकर ने जनांकिकी संक्रमण की कितनी अवस्थाएँ सुझाई थी? सीपी ब्लेकर ने जनांकिकी संक्रमण की पाँच अवस्थाएँ दी थी। सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। पाँच अवस्थाएँ कौन कौन सी थी उनके नाम आप सुन लीजिएगा। उच्च स्थायी अवस्था थी, दूसरी प्रारंभिक वर्तमान अवस्था, तीसरी थी उत्तर वर्धमान अवस्था, चौथी थी निम्न स्थायी अवस्था और पांचवी थी ह्रासमान अवस्था। ये इन्होंने पाँच अवस्थाएँ बताई थी जो कि जनांकिकी संक्रमण से संबंधित थी। बताई किसने थी? सीपी ब्लेकर ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कुल जनसंख्या एवं कृषि क्षेत्र का अनुपात प्रदर्शित करता है? तो वो करता है आपका कुल जनसंख्या एवं उसका कायिक घनत्व है। सी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। कुल जनसंख्या एवं कृषि क्षेत्र का अनुपात ये प्रदर्शित करता है। इसका फॉर्मूला भी आप याद रखेंगे। कायिक घनत्व बराबर होता है कुल जनसंख्या बटे कुल कृषि क्षेत्र। अगर आर्थिक घनत्व पूछा जाए तो आर्थिक घनत्व का फॉर्मूला होता है कुल जनसंख्या बटे कुल संसाधन। अगर पोषण घनत्व पूछा जाए तो पोषण घनत्व का फॉर्मूला होता है कुल जनसंख्या बटे खाद्य फसलों का क्षेत्रफल। अगर कृषि घनत्व पूछा जाए तो कृषि का होता है इसका फॉर्मूला कुल कृषि में जो कृषि कार्य में लगने वाली जनसंख्या तथा कुल कृषि क्षेत्र, ये हो जाता है कृषि घनत्व का। इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आपका कायिक घनत्व, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मानव भूगोल के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमन GOGRAPHY पुस्तक के लेखक कौन है? मानव भूगोल के सिद्धांत लिखे थे आपके एलवर्स हंटिंगटन ने। डी ऑप्शन इस पर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। पठारों में व्यक्तिगत जो व्यक्तियों का प्रमुख व्यवसाय क्या है? जो पठार के व्यक्ति हैं वो क्या व्यवसाय करते हैं? वो करते हैं पशुपालन। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। ये जो पठार हैं आपके पृथ्वी पर मिलते हैं कितने परसेंट भागों में? तैंतीस परसेंट भागों पर आपके पठार देखने को मिलते हैं पृथ्वी में, जहाँ पे कि जो जनसंख्या होती है वो कार्य करती है कृषि कार्य। मानव प्रदेश की संकल्पना को प्रतिपादित यानी किया था किसने किया था? मानव प्रदेश की संकल्पना को ये किया था आपके पी एम रॉक्सबी ने। डी ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। लेबेन्सराम की संकल्पना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो ये की गई थी आपके रेटजेल के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इन्होंने रेटजेल के जो द्वारा मानव जो लेबेन्सराम की संकल्पना प्रस्तुत की थी। इन्होंने दो अपनी बुक लिखी थी, वो काफ़ी फेमस रही थी इनकी, एंथ्रोपोजियोग्राफी तथा राजनीतिक भूगोल। इसलिए इनको राजनीतिक भूगोल का भी पिता इनको कहा जाता है, जो कि रेटजेल को बोला जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जिस यूनानी विद्वान का विचार था कि सारे इतिहास को भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में तथा सारे भूगोल को ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में रखना चाहिए, वो कौन से हैं? तो वो हो जाएंगे आपके हेरोडोटस। बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। इन्हीं को इतिहास का पिता भी कहा जाता है हेरोडोटस को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एक मिनट। हाँ, भूगोल को क्षेत्र वर्णनी विज्ञान किसने कहा था? तो इसको कहा था क्षेत्र वर्णनी विज्ञान हेटनर ने कहा था, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। सेशन कैसा लगा जरूर बताएं। चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें एंड अपने फ्रेंड्स तक भी शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।